परस्तोच्छा उपन्याज लुना को दोसरो भाग लुना चिकिट सक भाई उब चिकिट सकत भाई तड़क काम खोजनु पर ने स्थिति थी थी हो उब काम खोजना धाली उसमा शानी देखी इस्थती रोग रप्रसुती सम्ध है काम गरने चाहना थी हो तेही चाहना लगपुरा करना उँ प्रस्चुती ग्रिहामा जागिर का लागी काई उसको प्रस्चुती ग्रिहा का कसे संगपने चीन जान थे एना सिधे प्रशासन को कारेले मा गयरा उसले आफनों परिचे दिन देई मलाई प्रसुती ग्रिहमा जागिर खाने इच्छा छा भने रखुरे राखी जागिर को निम्ती युटा निविदन लेखन भनियो रत्यस को भोली पल्ट देखी नहीं उसको जागिरे जीवन चुरू भायो त्यों समय प्रसुती ग्रिहमा डाक्टर को अभाव रहे छा नेपाल फरकिये को 70 दिन पचिने उसले काम गरने अवसर पाय की थी काम करते जान्दा त्यांके इस समस्य हरूपनी आए युटात उसले रश्यामा अध्यन गरे को भासा रा नेपाल को भासा मिल्लाई न थियो और कुछ हैं तॉर्मीनो लोजी हरूपनी मिल्लाई न थियो तेस्ताई रश्या बाट अध्यन गरे रा आयका हरूमा अनुभव को कमी हुन्छवनने स्वचाई और उचिकित्सक हरूमा राहकोले सीनियर हरूले उसले खासे वास्ता गरेनन रश्यायोगी भावनाली पनी हेरेनन रूश्यामा अध्यन गर्दा उसले आफनो मेहनत्र अनुभवलाई तेरे खारी की थी तेसेले स्वास्ते का वावजूत गर्दा उसलाई कामगर्ण सहज होंदे गायो प्रश्चुती गृहमा उसले रश्यामा अध्यन गरहरा कामगर्ध राहिका अरू दो दिचार जन चेकित्सक हरूमे भैठी रश्यावाट अध्यन गर्दा पनी पनी भाहियो ला केई परेभने भन हामी तिमलाई सोयो गर्छाओं। उन्हेरु संग को चेंजान रक्कुरा खानी ले अपनत्तो को भाव लुनामा जाक दे जाना थालियो। रस्या रा निपाल को संदर्व भने केई फरक्त निस्चित रूपमा थियो। रस्या मा भने स्वास्ते उपचार को खर्चा सर्कार ली बयहारने भागो होँदा निपाल भन्दा भिंदे परिश्तिती थियो। तेस्तो देश मा अध्यान गरेर फर्गे को हुदा सुरु को दिन मा लुनालाई नेपाल को स्वास्ते छेत्रमा भिजन नेके गारो भायो। त्यो सभाविक बनी थी हो। बिरायमी संग कसरी संबाद करने, कसरी उन्हेर का समास्या भारे बताओने भनने विश्यामा उसमा अन्योलता छायो। तर साथे उरले उसलाई सहयोग करे। डाइग्नोसिस करना पनी उसलाई गारो हुन थी हो। पाहिलो पल्टता उ लेवर रूम जहां बच्चा जन्मानों गरिंच तेस ठाव मां जादा लस्करई गर्वबती महिला हरु ले देखता तरसी बनी। रस्यामा तेसरी लस्करई शुतकेरी हुने महिला हरु देखिन देखिन दे न थे। यहउटा यहटा लाई छुट्टा-छुट्टे राखे रखेरा शुतकेरी गरावने नियम थी तर यहाकु प्रश्युति क्रियामा सुदकेरी हुना लागी रहेका मैलाहर को लास्कर, हल्ला-खल्ला र आप वेबस्थित प्रणाली देखेरा लुना अत्ताली ना पुगी। तर यहाकु प्रणाली ना पुगी। तर यहाकु प्रणाली ना पुगी। अहंकार पनी जाग थेओ। तर यहाकु प्रणाली ना पुगी। यहाकु प्रणाली ना पुगी। उसले प्रणाली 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 ना पुगी। दक्षे डाक्टर हो। उक्ता अस्पतालमा काम करदा करदेई विवाह भायको एक बर्स पची। उसले छोरी जन्माय। तर छोरी जन्मिदा बिवेक पटक के खुशी देखिये न। उसले छोरी जन्माय को मां बिवेक असंतुस्ट देखिये को थी हो। उसले मुख्ये फोरे रा भाने हो। लूना, तर मली छोरी जन्माय। अब छोरी मात्राइ जन्माय न रहाखा है। मलाई छोरो जाइँ चोरू लूना ले तेति बेले विवेक लाई प्रति उत्तर दिन्देई भाने की थी ही। हे रा विवेक चोरा र चोरी क्ये जन्मन्चा भनने कुरा लोगने मानिसमा भारपर ने कुरा हो तिमले एतिपेन थाचाईनर लोगने मानिसको एक्स र वाई क्रोमजोम होंच स्वास्नी मानिसको एक्स मात्र होंच एक्स एक्स होंदा चोरो र एक्स वाई होंदा चोरी होंच तिम ले ठाच हता, बिबेक ले अहंकार लाई काखी च्यापएको थी हो, उसले लुना लाई उल्टे थार खायो, तिमी डाक्टर अरुको लागी हो लुना, मेरो लागी तो स्वासनी मात्रे हो थी मी, स्वासनी भाय पर सी लोगने को चाहनारा खुशी को कदर गर न सिकम, छो मेरो जीबन में के पर मात्रे हो राखती है, बुजियो थी बले। ये रहा भाय पनी उच्छा मनवने प्रहत्नमा लागी। लुना शुतकेरी भाय को अवस्थामा विबेकले अचानक काम को भाना बनारा धनगडी जाने कुरा सुनायो रा उत्तुरूंते भाटों पनी लागेो। सुतकेरी भाय को समय मा पती को सिहार, सुशार रव माया पावने लालोसा हर एक स्वास्नी मानिस ले राखे का हुन छन। तर उसको पतीले उस सुतकेरी भाय को के दिन माने एकले छोडेर जादा उसलाय मानसिक तनावले खेरियो। तेशोत बच्चा गर्भमा हुनदा पन्त बिबेकले कुने हेर विचार करेको थिये न। रश्यामा बैटीये को बिबेक बिबहा गरे पस्चात धरे फरक भाहिशयके को थियो। बिबेक को बानीत फेरियो तर बिल्कुल फरक ढंगले। बरफ थियो पहले बिबेक लुना को न्यानों ले फगलिन थियो। अचेल उँ आगो वायको छा, उसको समीद ताले लूना लाई खरानी बनाऊ छा, लूना विवेक को बेवार ले अती दुखी वायकी थी ही गर्ववती अवस्थामा पने विवेक ले कुने किसिम को हेर चाहरब माया देखाएको थी है न बरूसका जेठा दाईले लूना लाई फल्फूल लाई दिने रहेर विचारगर ने काम गरेका थी है पतिले चाड़े रहिने पने चार मैना सम्मा उँ पुरानो वक्त पुरिष्थित खरई मा बसी सासूले उसलाई सहयोगने गर हिन तर विवेक को विवारले उँ भित्र भित्रे आतिना थाले कि थी धरे समय विवेक घर ना आय पाची उँ कही समय शूतकेरी अवस्ता मा माईत बसी दिन प्रति दिन विवेक भने बिग्रे दे गई रहको थी हो उसले दिखायको अशोवनीय विवारले लुना व्यकूल हुन थी निववारी सांस्कार अनुरूप स्रिमती सुथकेरी मा माईत जांदा स्रिमानले लिना आउनु पर ने चलन थीयो के समय माईत बसे पची उसले फोन गरेर विवेकलाई लिना आउना भानी तर विवेकले ठाड़ो जवाती हियो मा आउन पउदीन थीमे आफे आउँ उसले निके कर गरेपाची बल्ल तल्ल विवेकली न आयो तर उसले लिना आउँदा खुशी देखेको थियेना उशंगा बोलने चाहेना चोरिलाई मन फुखायर हिर दापनी हे रेणा यसरी समय बित्ते कायो बिस्तारई बिस्तारई बिवेकले चोरिलाई थोरे माया दर्शूना लाग्यो बिवेकको कुझे भार थिये न न उशको जागिर को तेसे ले छोरी साने भाय पनी लुना ले परिवार नियोजन संग मा कामगरना थाली बच्चा साने भाय को ले परिवार नियोजन संग मा वो रात्री काली इन ड्यूटी बाटर मुक्ता भाय की थी परिवार नियोजन संग मा कामगरन थाले पछी लूनाले नए नया कुरा सिखने अवस्थर पाही उसको जिन्दगी ले नया मोड लेको थी हो त्यहां उसले अप्रेशन गरन पनी सीखी उसको वास्तविक करियर संग बातने शुरू भाय को थी हो परिवार नियोजन संग मा कामगरने वातावरन निके रामर थी हो त्यहां का बरिष्ट तथा अनुभवी डाक्टर हरूड ले उसले काम सिखा है परिवार नियोजन संग अमेरिका को सोयग मा नेपाल मा संचाले त्सांस्ता थी हो त्यहां परिवार नियोजन मात्र नभायर म परिवार नियोंजन संग मा अरुठाउं को तुलना मा रामरे तलब थियो परिवार नियोंजन संग मा अरुठाउं को तुलना मा रामे तलब थियो परिवार नियोंजन संग मा कामगरने वातावरन असाद्धे रामर थियो लुनालाई त्यो वातावरन मा कामगरने अवसरले तेरे ज्यांद्र अनुवाफ दियेको थियो तरब विवेकले घरमा कहिले रामरो वातावरन दियेन लुनालाई संग मा कामगरने पुरुषरू रामर रामर थिये यो कुराले विवेकलाई असाद्धे पोल थियो विवेकले प्रतिक दिन लुनालाई अफिसका केटा मांचे और संग कामगरे को कुरालाई लेर बुले को कुरालाई लेर संगे खाजा खाय को कुरालाई लेर मानुशिक यातना दिन थालियो पतिको संगा र यातना को अगी लुना को केही लागे न उसले परिवार नियोजन संगो काम चाड़ी दिए बिवेक जागीर को सेलचिलामा दिपायल गायो उँ डेरामा एकले बसना थाली तर उसका माईतीले उसले डेरामा एकले बसना दिएनन उँ केशमे बालवटा रिष्टित माईती घरमकवायर बसी तरब बिबेक डिपायल बाटा सर्वा भारा कार्वंडवा आय पाछी उन्हेरु फेरी डेरामानी बसन धाले त्यों समय उन्हेरको आर्थिक वस्ता अत्यनते कमजवर भायको थियो उन्हेर संगा आफले रोजे जस्तो खाना पहुने अवस्ता पनी थिये ना हपतामा एक पटक मासु खाना पनी मुश्किल थिये उन्हेरु लाई काईली काईता चोरी लाई लाक्टोजीन ख्वावन समय पैशा भुदेई न थियो बिबेक आफनु जागेर को एक पैशा घर मा लेऊ देई न थियो अनी लुनालाई पनी कामगरना छूट दियेको थिये ना कसरी नहोस्ता आर्थिक अभाव एस्तो अवस्तामा चोरी लाई लाक्टोजीन समय त किनेरा ख्वावन न शकी रहेको अवस्तामा उसको इच्छा अनुसार को लुगा किने देना सकने हैशियत जाने थिये ना चोरी कैली काई त्यो लुगा भनेर लगावन न खोजी भने पहले लुनाको आखा बाटा आशू आउना खोज थियो चोरी लिए मागनू भन्दा पहले चोरी लाई उनना भननू पर्षा भनने संजे रा ऑइले का चोरा चोरी लाई बाबु अमारे जुन इस नहर शुख सुबिदाले हुर गाय का चन उसकी चोरी लिए त्यो वातावरन पाउना सकी ना छोरी ले खिलाऊना हरू खोजदा उसले देना सकीना, बाने का खाने कुरा हरू किनी देना सकीना, रोजे का कपडा हरू पलवद गराऊना सकीना लुना लाई उसका बोबा ले राज कुमारी जस्तो सुकर सुबिदा मा हुरकाय का थी है बोल दई नवले पनी उसका आवस्यता हरू पूरा हुन थे तर उएकली आमा सक्षें भाईना अफनी छोरी लाई त्यों सुक्खा ले हुर्खाऊना किरेके उसका बुबा संक्षंगई हाजर बुबा उसकी आमा काका हरू रदाई हरू को सोयोग थे उसलाई हुर्खाऊना तर बिवेक बिकम मा भाउ थे उसकी छोरी को जो बाउ भायर पनी भाउ को कर्तब बे निर्वागरना सकी रह को थे एना चोरी को पीडाले लुना अफनो सुखर संताफले भरीपून बाल्यकाल बार बार समझें थी चोरी लाई हेरी रहादा लुना अफुलाई चोरी को ठाउमों ब्याउन पुक्थी अफने बाल्यकाल समझेरा गालामा चोरी को बाल्यकाल ले देखा आसु छन्दी थी बिस्तारी उँ आफनो बालेकाल को समझनाम प्रवेश करदा उसका आशूपणी सुक्ते जाना थाले काथवान्डू सहर को बालवाटार इस्तीट एक सम्विद्ध परिवार मा जन्मे की थी लूना निवार समुदाय को मानंदर परिवार मा जन्मे की लुनाले आफनों बाल्लेकालीन दिन हरू खुशी रहर्षका साथ बिताई पहिलू संतान छोरा ने चाइन चाइन चा भन्तियु बिवेक एता उसका भाबु आमाले भने तीन छोरा छोरी के लागी जन्माय का थी है तेस्त्रो पल्टमा पने चोरी नभाई पाछी चौन्थो पल्टमा लुना जन्मी की थी हिन चोरी लाई लक्ष्मी को प्रतिक मानीं छा प्र लक्ष्मी लाई घर मा उज्यालो निम्तियोंने देवी को रूप मा पुजा करीं छा योटी छोरी भाय घरे उज्याल हुंचा भनने मानने ता बोके रा उसका कानचा दाजो जनमे को आठ बर्शा पची उजनमी न पोकी उजनमे पची घरमा सवे जना खोशी भाये अजा हजुर भुआता खोशी ले नाचे का थे आरे गर का हजुरुबुआ ले आफना सम्धी अर्थात लुना का मावली हजुरुआ ले खुशी हुदे भने का थिये आरे मेरो घर मा चादनी चमकियो भनेरा उसका हजुरुआ खुशी भाय को देखेरा अरूले टिपणी पने गरे आरे मानिस हरु छोरा जन्मिधा खुशी हुँचन तरा इचाहीं छोरी जन्मिधा खुशी भई राखे का छन लुना उसको हजुरुबुआ ले राखी दियेको नाम हो रष्यन भासामा लुना को अर्था हुँचा चंद्रमा हरेक मानिस पेत्र एउटा थूलो चाहना छेपेर बसे को हुँचा जीवन प्रकास माया होस अजा आफना अविभावक हरु लेता संतती हर को जीवन जुनेली रात जास्ती सुंदर सांत रदित्ती माया होस भनने कामना करदा छन आफना संतती को जीवन यात्रामा अधहरु ले कहीं कतेई बाटपनी प्रवेश नपावस भनने चाहना राखनू हरेक अविभावक को दाईतो बोध हो सायद जीवन प्रकास माया होस चान्दनी माया होस भनेरने उसका अविभावक ले होटा सुंदर नाम जुराय का थीए लुना ताय देवी देवता प्रकृति का अनेक बानकी हरुशंगा मिल्दा जुल्दा नाम हरु राखने नेपाली समाज को प्रचलन ने हो तर उसको नाम भने चलती का नाम हरुभंदा नितान तप्रिथक थीए सवेलाई मोलिक प्रतत्त हुने किसिम्खो लुना अर्था त्रशियन भासामा चंद्रमा अकास मा पूर्ण चंद्रमा चमकेर तेसले धार्तिला इसीतल ता प्रदान गल्वाय का बेला जन्मे की होदा अविभावक ले लुना नाम राखी दिये का रहे छन संभवत चादनी रात जास्ते चमकेल होस भनेर तेसले नाम राखे को थियो लुना उसको जीवन मा केई प्रकास भीत्रिये पने कुनी समय भने ग्रहन ले नाराम रिख्या जियो पने उसको जीवन को परदावाट खासे को प्रकास ले तेरे मानिस ले उज्यालो दिये को छा देरे मानिशले अफने जीवन लाई सुन्दर, सुखी र उल्लास माये बनायका छन तर उसले भोगे का अनेक ग्रहाण हरूले असा देरुआयका छन दुखी र किन नतुलियायका छन र जीवन यात्रामा अथक रूप माहिनने प्रेरणा समेत देयका छन छोरी को इच्छा संगालेर बशे का अविभावक खरू को इच्छा लाई एथार्थ बनाओ दे उजनमी तेही कारण ले उसले अविभावक खरू को अथाहा इसनेह सानिद्यता गहीरो प्रेम रहेर चाहा पाही उसका घर मा काम का लागी थुप प्रई साहुगियरो राखे का थी है बुवार हजुरामा को अक्षर प्रती असाद्दे मोह थी हो उन्हेरो लेखन प्रती अवधी रूची राख थे यही रूची ले जगजग आयर दुबै ले के किताब समेत लेखे का थी है पड़ने र लेखने यही रूची कई कारण उन्हेरो ले पुष्टक पसल समेत संचालन करेका थी है भोठा हीटी मार तेती बेलाको सवै भंदा ठूलो र चले को भने रच्चीनी ने पुष्टक पसल थी हो थी हो घरवित्र र पसल मा समेत करी 10 जना सोह्योगी ले उन्हेरो का नित्य कर्म करत थे प्रायर सवै सोह्योगी ले काम मा योटा-योटा निश्चीत जिम्मेवारी पायका थी है उन्हेरो को काम को बांड़ फान जाती ये तका अधार मा निर्धारन करियेको थी हो मगर जाती का स्वयुगी ले भाणा माजने, नियवार हर ले पसल मा काम गरने, छेतरी हर ले बंगय चारा घर सार सफाई को काम गरने र बाहुन जाती ले दोती फेरे रा खाना पकाऊने काम गरने ब्यापारी कारोबार मा जमनु अगी लुना का बुबाले चिकित्सा सिक्षय अध्यनगर्न बिरामी हरु को स्यवा गरने चाहना राखे का थी है तेती बेला चिकित्सा सिक्षय को अध्यनगर्न को लागी नेपाल मक्कुने मेडिकल कॉलेज थी है नन बिरेश माने गारा अध्यन गर्नों पर्थियो तेज शिल्चिलामा उसका बुबा चिकित सा सिक्षा अध्यन गर्ना भारत को कलकत्ता गाय का थी है कलकत्ता मेडिकल कॉलेज मा भारना भायरा अध्यन गर्राय का बेला दोस्त्रों विश्य युद्ध प्रारमा भायो रब विश्य युद्ध ले संसार का अधिकांक सा भुभागलाई लपेड़ते लागयो विश्य युद्ध का बाची टाहरूले ततकालीन हिंदुस्तान को राजधानी कलकतालाई नचुने कुरे भाय है ना विश्य युद्ध चरकेंदे गवाय पाची शो मेडिकल कॉलेज को भायरी देशपाटा अध्यान गरना आयका बिद्ध्यार्ती और लाई फिरता पठाईयो उसका बुवापनी और विद्ध्यार्ती साराहनाई मेडिकल सिक्ष्या को अध्यान अपुर छोडेर नेपाल फरकेंगा थी है आफुले मेडिकल सिक्ष्या हसिल गरना नपाय को पीडार अचरपटी उसका बुवा मा चांदे थी हो तेसे कारण ले आफना संतार मध्य कसेले मेडिकल सिक्ष्या हासिल गरून मने तीवर इच्छा उसका बुवा मा राह्यो लुना भन्ना माथी तिन्जनर दाई हरु थी है तर उसका दाई हर ले मेडिकल सिख्या को अधिनमा रुची देखा है नन लुनालाई चाहें बुबार परिवार का सदस्य हरूलेने मेडिकल सिक्ष्या पढ़ाऊना जोडगारे कहले काई आफू कलकत्ता बस्ता का कथा हरू बुबाले उसलाई सुनाऊं थे खास करी उसका बुबा कलकत्ता रा काट्वन डुबीच तुलनागर नरुचाऊं थे बुबाले भन्यगर को कुरा उँ अजैपनी समझें छे कलकत्ता का मानिसर को जिवन साईली अत्यनते उत्क्रिष्टा रहे छा त्या मैले उट एस्तो वाक्षा देखें जहां मानिसको अनुहार देखें थियो तर उसले बोले को बनी सुनिन थियो बुबाले लुनार परिवार का अरु सदस्य हरू लाई आफुले टेलिवीजन देखेको प्रसंग है सरी सुनाऊं थे त्यति बेला नेपालमा टेलिवीजन भित्री साखेको थिये ना तर उसको घार मायोटा फिलिप्स रेडियो थियो देश बिदेश का समाचार सुन्न मनोरंजन रुपी करेक्रम हरु सुन्न लुनालाई तेही रेडियो ले सहयो पुर्याउ थियो मनुरंजन का साधन हरु केपनी थेनन तेती बेला न टेलिवीजन थियू न अरु केई साधन समय कटाउन र मनुरंजन लीन उँ साथियर शंगा भुंगा को गट्टी खेल थी साथि बनाउन एकदम खपिश थी लूना कसेलाई पनी पक्षेपात पुन बिवार गर ने बानी उसमा पटक के थे न लूनाले प्रारमिक अध्यन सरकारी बिद्यालाई माने गरी बुबाले नेजी बिद्यालाई पड़ोन चायको भाईपनी उसका खेलने साथियरू प्राय गरी बर्ग का थी है उन्हेरू सरकारी बिद्यालाई मा पड़ थे साथियरू छोडचन भनेर उसले नेजी बिद्यालाई जाना माने न छोरी प्राती उसका बुबाको इसनेह एती थी हो कि अपनी छोरी को खुशी को लागी केई पने नाई भन्दै न थे सरकारी विद्यालाई मां हर एक बर्ग, जाती रह समदाय का विद्यार्थेरू अध्यान गरना आऊं थे कति पए बाल वाली काता जुत्ता चपलनाई न लगाई विद्यालाई आऊं थे खाली खुटा विद्यालाई आऊनू उन्हें को बाद देता थी यो तर लूना सम्रिद्ध परिवार की सदस्य थी, तेसेली जुत्ता लगारे विद्यालाई जान थी तर कहली काई उसको बाल मस्तिसकामा खई के सोस्कले देरा बनाऊं थी उँँ भन थी मेरा साथिरू जुत्ता नलगाई इसकुलाउंचन, महिली मात्र कीन लगाउने तेस पेला उँँ हाथ मा जुत्ता बोकेर, खाली खुटा, कक्ष्या कोठा वित्र छेर थी साथि बनाऊने क्राम मा उसली जात पात, आर्थिक हैशियत, जस्ता पक्षे हरुलाई कहली पने उच्चा तवह में राखे रहे रही ना उसका साथि रूबाउन बनी थी है, चेतरी बनी थी है, रूब मुस्लिम बनी थी है जन आफने समुदाय का तर नहुने कुरे भाईना, तर उसके अतिनते मिलने साथि बने मुस्लिम समुदाय की थी तेति बेला काटवनुमा ब्यापार का सिल्सिला मा के मुस्लिम परिवार भारत बाठा आयरबसे का थी है मुस्लिम समुदाय का अधिकांक्षा मानीश चूरा रा पोते को बैपार मा संगलंग न थी है उन्हेरू का चूरा रा पोते का पसल हरू असन भित्र भित्र का गल्ली गल्ली मा प्रसस्त भेटिन थे तेती बेला जाकिया हिसाब ले समाज धेरेने कटर थी हो मुस्लिम ले चोय को पानी शमाज का उच्च भनीने जात का मानीश रोली प्यूंदई न थे मुस्लिम हर लाय औरुका घर भीत्र प्रवेश करना समेट निशिद धी हो मुस्लिम ले चोय को था पाइबहने सुन पाने ले च्वरकीर घर भीत्र छेर नो पर थी हो कटरता को कुने सीमा नहीं थी है ना लुना अफना साथियोर लाई जाती है बिवेद करना सकती न थी उँ मुस्लिम साथियोर लाई आफनो भांसा कोठा माला गयरा आफु संगे बसाय रखाना खुआउं थी उसका प्राय सवै साथियोर गरीवर दुखी थी है उन्हेर को नाजुक आर्थिक अवस्ता देखता उन्निक के भावुक बन थी उसका मुस्लिम साथियोर मा परवीन, जोया, फीजा, आदी थी है लुना उन्हेर संगे खिल थी, खान थी रहा आफना बाले का लिन रहर हरू पूरा गर थी लुना लाई आफु सरह के बाल बाले का हरू दुखी देखता अतिनते दया लागे रहाऊं थी हो मुस्लिम समदाय का बाल बालिका लाई साथि बनाओ दा, संगे खिल दा रहा खान दा समित उसका अविभावक खरूली कुने अपत्ती जरूदे न थी उसका बुवा, हाजर बुवा, पड़े लेके का रफ़रा किलो सोच भाई का मानिस थी है उनेरले कईले गरीब रत तलो जात भनेर कसला बिभेद गरे को लुना ले देखी ना उसका बुवा कईले काई भन थे, संग्षार मा दूइटा मात्र जात छन लुना एउटा पुरुष और को माईला, ये भाईक और उन जात संग्षार मा चाही ना भुबा का तेस्ता कुराले लुनालाई थुलो उर्जात दिन थियो तेती बेला रेटक्रस सोसाइटी सामाजिक छेतर मा कामगरने निके नाम चाले को संस्ता थियो उँ पांच कस्ख्यामा परदाने बिद्ध्यालाई मा तेई संस्ताको जुनियर रेटक्रस सोसाइटी को अध्यक्षय बने की थी ही उसली तिती बेला आफना साथियोरले बटूलेर टोल टोल बाट पईशा उठायर सरकारी अस्पताल का गरीब बिरामीलाई कपड़ा बितरन गरेकी थी ही तिती सानो र कलीलो उमेरमा तियो बेला आफुमा तेस्तो भावना कसरी उत्पन भायो होला अहली समझिन्दा लूना आफे अचमबीत हुन छे लूना का बुवाले एवटा प्रेश पनी संचालन गरेका थी है तियो प्रेश मा किताब हरू छापने र विक्री वितरन गरने काम समेध हुन थी हो प्रेश्मा चापिये का किताब हरू उपर तेकार बाहिरत तिरपनी लई जान थे ब्यापारी हरू बुवाले लुना लए भन थे तिमी जन्मे पची हमरो ब्यापार निके फस्ट आये लुना लुना खुशी हुन थी बुवा मा पनी सामाजिक स्यवा गर्नों परसा भने भावना थी यो बुवाले सरकारी बिद्याले हरू मा निशूलकर किताब, कापी र कलम हरू वितरन गर्ना सक्रियता देखाऊं थे हजुर बुवा, काका भरू सवै पड़े लेखे का थी ज़िए उसको परिवार मा तेसेली तियो भिला उनेरों को परिवार सिक्षित परिवार मा गनिन थीो शिक्षित भाय के कारण ने होला उनेरों कस्छे मा पनी आंकार थी जे ना लुना के आमा भने बिशुद्ध ग्रिहेंडी थीन, घर को आंतरिक काम को जिम्मा आमा के थापलो मा हुन थियो, उसलाई कहले कहले आमा ले भन्ने गर थीन, थाचे लुना, हामी छोरी मानचे भाईको कारण पन्न पाये नू, तर तिम लाई बुवा, हजुर बुवा, र काक तो न देदै भन्ती, मत डाक्टर साब बन्ने हो आमा, अनी हजरलाई स्वी लगाउनी हो, लुना का कुराले आमा हास थिन, आमा को हासो संगई, लुना को पने मीठु हासो दात बाट सुट्टु का बाहर निसकिन थियो, आमा छोरी को तेजा स्वी अनुहार मा उज्ज्व ले घर में शिक्षक राखेर, आमाले पने बढ़ाय करहे छन, लुना ले योकुरा पची मातर था पाय की थी, योकुरा था पाय पाय पची लुना नेके एखुशी भाय की थी आफनों बुवा देखी, त्यों समय मा केटा केटी बीच प्रेहिम होने र तेसले बिवाह को र मन पराउने तिने केटी हरु मत दे उनकी आमा पने पर थीन, समाज र परिवार को कड़ा अंशासन ले तोड़ देई, आमाले बुवा ले प्रेम पत्र लेखे की थीन, अरे प्रेम पत्र आदान प्रदान भाय पची, बुवार आमा विज भिवाह भाय को कुरा लुना ले आमा कहले कहीं सुनाओ थीन हागी घर का सोहईगी मानिश हरलाई पठाभणी गरिन थीओ, सम्हास़ा ले ब्या पार मा पने ब्या यहां पने ले खन्दर अचे ले रुची हाजर ब्वाह ले प्राय भगवान का चित्रहरू बनाओ थे,। लेख र कविता हरू बनी ले क्त धे सम्भवत हजुर्बुबा का प्रभाव का कारण उपनी साने देखी कविता लेखेर विद्यालाई इस्तरीय प्रत्योगीता हरुमा सहवागीता जनाओ थी बिद्यालाई इस्तरीय कतिपाय कभिता प्रत्योगीता को मुल्यांकन कमिटीमा उसका हजुरबुबा पने सामिल हुन थे तेस्ता प्रत्योगीतामा उपराय प्रथम ने हुन थी तरा आफने नातिने ले प्रतम बनायको आरोप जेलनो परला भनी उसका हजुर बुवा चुपचा बसने गर्थे आरे लुना का जेठा दाईले उद दस बर्षा की होंदा देखी नई उसलाई योगा शिकाओना थाले योगा मात्रा हईना दाईले उसलाई साने मा स्वेटर बुणना पटी शिकाओना दाई के धुलो भोमी कार आयो अज उब भन्दा माथी तीन जाना दाईहरू भायको हुंदा उद धेरे कुरा दाईहरू के शिको गर्थी दाईहरू को शिको करदा कहिले केटा मांचेले जस्ता पहिरन लगाऊं थी कहिले कपाल छोटो पारे रकार थी कहिले केटा को जस्तो जित्ता लगाऊं थी अव्यवावा घर को माया रहेर चाहले लुना को भल्यकाल, कोने राजकुमारी ले पाउने भातिक शुख सुभिदा रप्रेम भन्दा कम थी है ना घर मा उसको अध्येन गरने कोठा वेगले थी हो, उसको सुतने कोठा पनी वेगले थी हो तेशुद बुवाले उसका निम्ती घरमे डकरमे ले बोलायर ड्रेसिंग टेवुल पनी बनावन लगाया का थी है उँ काक्ष्यामा जाहिली पनी प्रथम हुन थी तेती बेला प्रथम हुने बिद्यार्थिलाई विद्यालाई ले चात्रबृत्ति दिने घर थी हो आफुले पायको चात्रबृत्ति उसले आफुसंगे अध्यान करने उटा गरीव र जहन्दार साथि ले दी चात्रबृत्ति स्वरूप मासिक 35 रुपियां प्राप्त हुन थे हो उसले विद्याले के सिक्षे ख़र लाई भान ही उसको कुराले शिक्षा खरूपने चाक का पारे रसाने उमेर मां देखियेको उसको बवदिक्ता को कदर गर दई उसले पायको 35 रुपियां मुश्लिम समधाय की जोयालाई बिद्यालाई ले दियेको थी हो उन पनी तो बेला 35 रुपियां धरे ठुलो रकम मानीं थियो उसका साथियरूम सबै को पढ़ाई ठीके थियो तर जोया को पढ़ाई भने निके कमजोर थियो दुरवाग्यने भनों चार कक्षा मा पढ़दा पढ़दै जोया को बिवाहा भायो बावु आमाले उसलाई जवरजास्ती भीहे करे थिये जोया को बिवाहा होंदा उसको बिवाहा को निमतो कार्ड लुनाले हात लेले लेखेर तैयार पार दे की थी निमतो कार्ड छपाउन सकने हैशे थे न जोया को अचेल पनी जोया संग उसको कुराकानी भाई रहांचा बेला मौकामा जोया अहली संपन्ना जिवन बिताई रहकी छे कहली काई भेडशन उनी हरू अनि त्यो काड रब दिभाहा समझेरा मरी मरी हांस छन पर्यात धन संपत्य भायवा पनी तेसला है आफनो बेक्तिकत प्रयोजन मा मात्र उसका अविवावक हरू ले प्रयोग करेई नन आफनो संपत्य लाइ सामाजी कारिहरू मों लगाऊन información उसका अविवावक ले सदेव अग्रसर था ली है हजरबु आरबु आरबु आले, बिद्यालाई निर्मार्ण, पुस्तकालाई निर्मार्ण देखी, समाज मा आईपर ने अनेकों किसिम का कारियों मा सोयुग रसंगलंग नता जनाय का थी है तेती मात्र हो ही न उसकी आमा समेत दान धर्मका कुरामा मन खोले रदिने कर थीन, उसकी आमाले एक आखा अस्पताल लाई जग्गा समेत प्रदान करे की थीन त्यों जग्गा दान करने बिलामा उसकी आमा को स्वास्ते अवस्ता अतिनते नाजु को बनी सके को थी हो स्वास्ते अवस्था खराप पाहे पने मालपोद सम्मा आमालाई लवेर आखा अस्पताल को नामा जग्गा पास करिये को थे हो छोरी काख मा राखेर रूंदा रूंदाई आफनों बालेकाल समझेरा मुस्कुराउन थाले की लूना काखको छोरी ρोयको अवाज लेए संगेरोन थाली अफना आमा समझेरा अफु छोरीको आमा भायको मा दिख कमानी अफनों बालेकाल राखचोरीको भालेकाल ले तूलना करने कुने ठांव थे न लूना संगा छोरी लए छाती मा टासेर बिश्चरी रोई लूना तर बिवेक मा किने यो बिवेक थे न कि उज शिक्षित्र सक्षम भायरपनी अफनों करतब्ब बोध गरदई न बिवेक को समझनाले मात्रपनी उसले यातना को महसुस हुना थालेको थियो अच्छल बिवेक को न ज चात तानगरी, दिपायल रे डोटी समा पुगेको कुरा सुनाओ थियो कहली काईं 24,000 कमाई भायो हनेर दिन थियो रे कहली चाईं घरमा भायको एक बैसा बाकी नराखे लिये रहे हिंड थियो कासाईले रक्कुने परिस्थितिले शुधार न शकेको अनूठो मानीस पनेको थियो बिवेक, साइद चोरा को चाहना पुरा न भायको ले उँ बैरागी भायको होला लुना मनमने सोच थी लुनालाई लागियो एदी चोरा जन्मिदा बिवेक खुशी हुँचा, हमरो सम्मंदर आमरो हुँचा रे जिन्दगी सामान्य भायरा बिच्छा भाने मा चोरा को लागी पाहल गर छुँ मन को सोचाईले पूना ता दिन एक रात उसले बिवेक संगा भाने बिवेक छोरी दुई बर्षा की हुँचा लागि अबा हमी औरको संतान को भारी मा स्वचन सक्छाँ मलाई चोरा चाहिन छोलो न उसको जिद्दी एथा वक्ति यो बिवेक मेर जोर चाले सम्मत मा चोरा ने पाहुने कोशीश कर छोनी टिम भननी मले तिमरो उठ मा आसो हिर्न मनचा तिमले चोराले काक माराखे र लाईले करदे भतायको कान माराखे र गुमायको गोग storage केलाएको farmershyr ने मनचा नी मले पनी लुना ले भानी अफनले संतान को चाहना भन्दपने बिवेक का लागी छोरा जन्माई दिने इच्छा उसमा तिवर भायरा आयो उसले जिद्दी गरे जास्ते छोरा भाय भने खटवत भाय को बिवेक राफनो सम्बंध स्वता सुदार हुने कुरामा उठुक का भायी उनिहरूले सल्हा गरे जस्ते लूना फेरी गर्वबते भायी आमा वन्ने खुशीले उसले हर्शित दुल्यायो उँ आफनो र पेट को बच्चा को ख्याल राखना थाली एति वेला उसको जागीर थे न कहली काई मन लागदा बिवेक लीदे को पैशा र काम गर्दा खेरीको बैंक को थोरे बचतले लूना ले घर को संपुन खर्चा धाने की थी ही समय चक्र जस्ते चली रहको थी हो आफना जीवन का आरोह अवरोह हरू चक्र में गोमी रहन थे भोगने कुरा भोगनो पर्थियो इस पाठो कसे ले छोटकार अपाउने वाला थी हैनन सवय भागेतारी होने पर्थि निये थीखो आजा भोली बंदा बंदाई एसरी लूना को पेटमा भाईको बच्चा विकाशेत हों देगा हो बिवेक इस तो बेला कहले काई लूना लाई माया गरे रा काम मा सहयोग करने रो पोष्टिक अहार हरु खुआउने अनि छोरी को हेर चाहा करने कर थी हो तर कहले काई फेरी छोरी पाईस भने घार मा बसनों परदेना भने रा भीनाकारन नियों खश थी हो बिवेक को किच-किच्र जगडामा लूना अव्यस्त बन्दे थी ही उसको लागी पेटमा भायको बच्चालाई कसरी श्वस्त जन्माउने भन्ने कुरा सवै भन्दा मात्तु पून थी हो तेसेले उसले बिवेक को कुरालाई खासे ध्यान नदी पूरे नव मेना बिताई उसलाई तीन बजे राती देखिने व्यथा लाग न थालियो बिवेक घर ना आयको दुई दिन भायको थी हो डेलिवरी को दिन आईशक्यो टाडा कते नजव ही भनेर लुनाले हक्ता दिन अगी बाटे उसले समझाई की थी ही तरा उबहने दुई दिन अगी बाटे घर आयको थी है न थाहा भायजती रा नंबर भायजती साथियरु का गयो की भनेर उसले अगिलू दिन ने फोन पनी लगाई तरा उसको कत्ते पत्तो लागे न तीन बजे बाट वेथा लागे को भायतनी माहितमा खवर गरदीने न कोई मांचे थी न आफू संगा फोन थे उत्यती बेला 26 वजे आफू बसे को घार नजिके को पसल खुले पसी हतार हतार गयर त्याको लैनलाइन फोन बाट माहित फोन गरी रा आमाले सवे कुरा बताई लुना को बसाई रा माहिती घार को दूरी निके टाड़ा थीयो माहिती बाट आमा आयरा हस्पिटल लै जाना धेरी समय कुर्णू पर्थियो त्यो भंदा लुना आफेले एंबुलेंस बोला आयरा थापथली हस्पिटल जाने तयारी गारी आमा पनी माहित बाट सुथकेरी रबत चाले चायनी सवी सामान हरू लेरा थापथाली पुगिन आमा संगई बुबा रज्जेठी भावजू पनी आयगा थीये उन्हेरू लुना पुग्णु भंदा अगावी पुगेरा अतालीन दे उसको बाटो हेल दे थीये लुना एम्बुलेंस मा एकले आयको देखेरा हस्पिटल का मांसे हर ले चक का परेरा जिबरू टोके का थीये आमारा भावजू ले लुना लाई समाल दई एम्बुलेंस पाटा बाहरे निकालेरा एमर्जेंसी मा पुर्या हे बच्चा मुख्षम में आयपुगी कुछा भंदई नर्स हर ले उस्ताई लेवर रून तेर दवडाए आमा बुआर भावजू बाहर बसी रह का थी है बिवेक विस्तारे आफनी सुर्मा हस्पिटल आयको उन्हेर ले देखे बिवेक विपनी देखेो नजिक आयर लुना को बारे मा सोधियो उसले सोधनू रपित्रबाट खवर आउनू संसंगे भायो नर्स ले जान करी दिन की तपैहर को छोरा भायको छा नर्स को कुराले सवे जना खुशी भाये संसाई सबेको आखा बिवेक को मुहार मा पर यो तर उसको मुहारमा ते उजैलो थिये न जुन उजैलो आफनो संतान होदा भुवाको अनुहार मा हनुपरने थियो उसले चोरा को चाना थियो ते hating चाना पूरा गर देकि थी लुनाले ताई पने उँ किन निरास देखियो, सोस्ना लायक खुबी शय थी हो लुना को माईती लाई पने ज्वायको ब्यभार अनोठो लागियो आमाले सो धिन, ज्वायसा, संचो छही ने की, खुशी देखिनू भागो छही नत आमाको कुराले टोलाई रहको बिवेक एकाक जासकेर, वहीन ठेकेई छा, छोरो हेरन जान्चू पन्दे तिया वट चड़कें छा उन्हेरू हेरेको हेरे होन छान लुना बेड मा पल्टी रहकी छे, छव में छोरा सुती रहको छा, बिवेक लुनाको नजिक आयरो भीन छा बिवेक लाई देखेर, हिन जो देखीकुल सारा पीडा र रीष, छेन में बोली दिन छे लुना, प्रमुस्कुराओं दे बान छे, बिवेक, हेरन, हमर छोरा भायो, कस्त क्यूट छा अगी? लुनाका कुराली बिवेक का आखा छोरा को अनुहार मा पारियो, छोरा कस्तो छ, उसले रूपरंग जाचे न, बोकेर छाती मा टास्तेई, गाला मा चुम्बन गरेर, माया परिंज दाए न, तिमले कस्तो छ, एकले कसरी आयो, कहली देखी व्यथा लागी को हो, केपनी अफ्टेरों मा फासे कोले दुई दिन देखी घरा, उनोन भाय को कुरा गरेर, लुनाको मनलाई शांताने बनायो, उँ, चुपचाप के नसोधी भाहिरनिस कीयो, आमा बुवा र भावजू तिने जना एक के चोटी भीत्र पासे, भाहिरनिसकने र भीत्र पासने क्रमा, उ चुपचाप, अंजान बेकती हरू जहीं, वार पार भाय उनी हरू, नर्मल सुधकेरी भाय की थी लुना, उसलाई 48 खंटा पची हस्पिटल ले बिदा थी हो, लुनाका माईती ले ज्वाइन ले पकार खान दिन ग्यारू हुंच भने हामी लईजांचों भने का थी है, ते सेले आफना स्वैच्छाले उसले लुनालाई पकार खान दिन ग्यारू, तर सुधकेरी समझेर, कहीले उसको मर्मा रभोग भुझे नाू छोरा चाइन छा वांधियो पहिले उँ बार-बार, छोरा भाय पाछी एक पटक पनी खुशी ले बोके गुना देखेर, लुनाले भाने, पिपेक, छोरा जन्मेदापन तिमी खुशी छाय नूत, मलाई संका लाक्षा लुना, यो छोरा मेरो होकी होई नू भाला, खुशी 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 होई संका लावगा थार, भाला मेरो भावगा होई इस दित्राशी खुशी